Hello everyone, welcome back to ssc mathon Ssc CGL Tier 2 2010 का क्वेश्चन है ये। Root seven by root under sixteen plus six root seven से minus root under sixteen minus six root seven. Sir ये sixteen plus six root seven इसको ब्रेक करते हैं, two into three into root seven ये वाला है, प्लस इसका है सात रूट सेवन का होल स्क्वायर, अच्छा प्लस और इधर हो रहा है तीन तीन नौ मतलब थ्री का होल स्क्वायर, थ्री का होल स्क्वायर। देखिए तो ये हो रहा है कि नहीं कि सर ये हो जा रहा है आपका रूट सेवन या फिर three plus root seven, three plus root seven ये हो रहा है, ठीक है। पहले थ्री रख लेते हैं, थ्री स्क्वायर, उसके बाद रूट सेवन का स्क्वायर, क्यों? क्योंकि इसके बाद जो है माइनस है इसीलिए नौ सात सोलह, तो थ्री प्लस रूट सेवन का होल स्क्वायर, तो इसको इसके ऊपर रूट है तो ये कर सकते हैं root seven divided by three plus root seven, root के चलते स्क्वायर, स्क्वायर के चलते रूट उठ गया, minus three minus root seven, इसका भी स्क्वायर था तो इसका रूट उठ गया। देखिए एक ही डेटा है इसीलिए ऐसे माइनस कर दिए। तो यहाँ से क्या आ जा रहा है sir, root seven by three plus root seven minus three plus root seven, तो टू रूट सेवन आ रहा है, ऊपर रूट सेवन है नीचे टू रूट सेवन है, तो रूट सेवन रूट सेवन कट गया, one by two is the correct answer, option number one. Okay sir, thank you, bye bye, stay tuned for the next class.